Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 6.1 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। Draw rough sketches for the following. A B C ये तीन पार्ट दे रखे हैं, इनमें रफ स्केच बना के आपको दिखाना है। तो ए पार्ट में देखिए, in triangle A B C B E is a median. कोई ट्राइंगल ए बी सी बना के दिखाइए और उसके अंदर बी ई मीडियन ड्रॉ करके दिखाइए रफली। तो एक ट्राइंगल बना लेते हैं ए बी सी, इसका मैंने नाम दे दिया, लेट सपोज ये ट्राइंगल हुआ ए बी सी। अब मीडियन है बी ई, तो बी से ऐसे एक सीधी लाइन जाएगी और जो सामने साइड है ना ये ए सी, ए सी के बिल्कुल सेंटर में जाएगी। तो मीडियन जो होगा ये हो गया मीडियन, क्योंकि मीडियन वर्टेक्स से अपोजिट साइड को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता है। जब बी से जाएगा तो ये बी ई हुआ और सामने साइड ए सी है, इसके ये दो इक्वल पार्ट्स कर देगा। अब ये थोड़ी सी चेंज भी हो सकती है फिगर। अगर कोई बच्चा ट्राइंगल बना दे और उसका नाम यहां से ए बी सी लिखने के बजाय वो यहां से लिख दे ऐसे ए बी सी, तो बी से फिर ई ऐसे जाएगा, बनेगा बी से ही और इसके सामने ए सी ही आएगी हर बार, तो अब ये बी ई ऐसे हो गया। तीसरी पॉसिबिलिटी भी है, अगर ट्राइंगल ऐसे बना के कोई बच्चा ए यहां से शुरू कर दे और बी यहां पे लिख दे और सी यहां पे लिख दे, तो इस बार जो मीडियन है वो ऊपर से नीचे की तरफ आएगा और ए सी के बिल्कुल सेंटर में आएगा। तो बी से इसके सेंटर तक पहुंचा, ये ई हुआ। तो तीनों तरह से हो सकता है, जैसे डिपेंड करता है कि आप नाम किस तरह लिख रहे हैं, तीनों ये आंसर्स ओके हैं। चलिए बी पार्ट देखिए। बी के अंदर कहता है in triangle P Q R, P Q and P R are altitudes of a triangle. कोई ट्राइंगल पी क्यू आर है, लेट सपोज ये ट्राइंगल हुआ पी क्यू और आर, इसमें पी क्यू और P R are altitudes of triangle, यानी पी क्यू भी ऑल्टीट्यूड है और पी आर भी ऑल्टीट्यूड है। एक ट्राइंगल के अंदर दो ऑल्टीट्यूड दे रखे हैं आपको। और वैसे तो एक ट्राइंगल के अंदर तीन ऑल्टीट्यूड्स पॉसिबल हो सकते हैं क्योंकि ट्राइंगल के तीन बेस होते हैं, तो बारी बारी से उसके ऑल्टीट्यूड भी तीन हो सकते हैं। अब यहाँ पे दो ऑल्टीट्यूड दे रखे हैं, तो दो ऑल्टीट्यूड का मतलब है कि दोनों के बीच में यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल होगा, क्योंकि ऑल्टीट्यूड होता क्या है, ऑल्टीट्यूड वही तो होता है जो 90 का एंगल बनाता है। वर्टेक्स से सामने की साइड पे जो 90 का एंगल बनाता है वो ऑल्टीट्यूड होता है। It means अगर P से Q और P से R ये दोनों ऑल्टीट्यूड है तो यहाँ पे 90 का एंगल बन रहा होगा, तो 90 का एंगल यहाँ पे जरूर बन रहा होगा P point के ऊपर। और इन दोनों में से कोई सा जो पॉइंट है वो Q और R हो सकता है। Q यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, R यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है। तो ये पॉइंट होंगे Q और R। इसे ज्वाइन कर देंगे तो ये ट्राइंगल बन गया। तो ये ट्राइंगल पी क्यू आर हो गया है। और अब ध्यान से देखिए, ये पी क्यू जो है इसका ऑल्टीट्यूड है। अगर जमीन पे ये ऐसे टिका हुआ है तो आसमान की तरफ ये पी क्यू है, यानी ये इसकी हाइट है। अच्छा, अगर मैं इसे ऐसे कर देता हूं, इस बार जो जमीन पे टिका है वो पी क्यू है, तो यहां से आसमान की तरफ इसकी जो हाइट है वो पी आर है। तो इस तरह जब भी आपको ट्राइंगल में दो ऑल्टीट्यूड दे रखे हों तो समझ जाना कि वो राइट ट्राइंगल ही है। ये बी का पार्ट हुआ। चलिए सी पार्ट देखिए। In triangle X Y Z, X Y Z के अंदर Y L is an altitude in the exterior of the triangle. कोई ट्राइंगल एक्स वाई जेड है, उसके अंदर कोई ऑल्टीट्यूड है वाई एल, और ये भी दे रखा है कि जो ऑल्टीट्यूड है ना वो बाहर है, एक्सटीरियर में है। तो आंख मीच के समझ जाना, जब भी कोई ट्राइंगल ऑब्ट्यूस एंगल्ड ट्राइंगल होता है तो ही उसका जो ऑल्टीट्यूड है वो बाहर पड़ता है। देखिए ये एक ट्राइंगल है, नाम मैं अभी नहीं लिख रहा हूं, ये इसका बेस है, ये जमीन पे टिका हुआ है ऐसे। तो इसकी हाइट क्या होगी? इसकी हाइट होगी जो इसकी ये चोंच है ना ऊपर की तरफ, जमीन है यहाँ पे, ये ये आसमान की तरफ है, तो जमीन से ये इतनी ऊंचाई पे है, तो यहाँ से जो जमीन तक का बिल्कुल सीधा डिस्टेंस होगा ना, बिल्कुल 90 डिग्री पे जो डिस्टेंस होगा वो इसकी हाइट होगी। अब ये है एक ऑब्ट्यूस एंगल्ड ट्रायंगल। तो ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल की जो ऑल्टीट्यूड होती है वो हमेशा ट्रायंगल से बाहर ही आती है, मतलब एक हाइट। अगर ये इस तरह टिका हुआ है तो, अगर इसका बेस ऐसे होता, ये जमीन पे ये वाला पार्ट टिका होता, तो फिर ये अंदर आ जाती। अब यहाँ पे फिगर में जो नाम है उसके हिसाब से देखिए, वाई एल is altitude. देखिए वाई तो ट्राइंगल के अंदर इंक्लूड है, that means कि ये पॉइंट तो वाई होगा, और वाई एल ऑल्टीट्यूड है, एल ट्राइंगल में कहीं है नहीं, it means ये पॉइंट एल होगा। तो ये वाई एल हो गया और ये ऑल्टीट्यूड हो गया और ये ट्राइंगल के बाहर है। अब ये जो दो पॉइंट्स है ना, इनका नाम कुछ भी हो सकता है, वाई को छोड़ के ये एक्स और जेड कोई सा कहीं भी हो सकता है, यहां एक्स हो सकता है, यहां पे जेड हो सकता है। तो एक्स वाई जेड ट्राइंगल भी हो गया, वाई एल इसका ऑल्टीट्यूड भी हो गया और ये बाहर भी हो गया। यहां पे ये जेड और एक्स इधर उधर हो सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।